आज मैं आपके साथ एक ऐसी strategy शेयर करने वाला हूं जिसको अगर आप बिगनर हो आप यूज कर सकते हो, अगर एडवांस लेवल पे हो तो भी आप यूज कर सकते हो। एक ऐसी strategy है जिसको मैं एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल हर एक टाइम होराइजन पे जाके आपको बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा और आप जान के शॉक हो जाओगे कि इस strategy का सक्सेस रेशियो कितनी बार आपको प्रॉफिट होने वाला है वर्सेस कितनी बार आपको लॉस होगा। सक्सेस रेशियो है 70% से ऊपर का। आप में से कुछ लोगों को लग सकता है कि अनंत आप तो ये क्लिक बेट कर रहे हो। क्लिक बेट नहीं है, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको खुद को पता चलेगा विद प्रूफ कि क्या है इस strategy का सक्सेस रेशियो। Let's go. सबसे पहले आप ये समझिए कि इस strategy में आप करने क्या वाले हैं। आप करने वाले हैं एक बहुत ही सिंपल strategy को यूज जिसका नाम है शॉर्ट स्ट्रैंगल। पर कब यूज करना है, कैसे यूज करना है, वही है सबसे मुद्दे की बात। शॉर्ट स्ट्रैंगल क्या होता है जिनको नहीं पता उनके लिए बता देता हूं। शॉर्ट स्ट्रैंगल में आप सपोज करते हैं निफ्टी यहां पे चल रहा है तो निफ्टी के जस्ट ऊपर का आप कॉल बेच देते हो और जस्ट नीचे का आप पुट बेच देते हो और आराम से बैठे रहते हो। हम हमारी strategy में क्या करने वाले हैं, जहां पे भी निफ्टी चल रहा है उससे रफली 50 पॉइंट ऊपर का हम कॉल बेचेंगे और 50 पॉइंट नीचे का हम पुट बेचेंगे। दोनों साइड के हमने ओपन पोजीशंस खड़ी कर दी है option selling की। अब हमें ये कब करनी है, यही है मुद्दे की बात। आपको ये करनी है हर एक वीक ट्यूसडे क्लोजिंग के समय। मार्केट जिस समय ट्यूसडे को क्लोज होते होते तीन बज के उनतीस मिनट या अट्ठाईस मिनट पे हो, बिल्कुल क्लोजिंग के समय आपको ये strategy को ऑन करना है और अप्लाई करना है। और ये strategy का प्रॉफिट बुक कब करना है या फिर लॉस होता है तो कब एग्जिट करना है, आपको प्रॉफिट बुक करना है अगले दिन यानी कि वेडनेसडे क्लोजिंग 328, 329, जिस समय आप सही समझे आप एग्जिट कर सकते हैं। क्या इस strategy में कोई हमें स्टॉप लॉस फॉलो करना है? एज सच मेजॉरिटी टाइम आपको स्टॉप लॉस फॉलो करने की जरूरत नहीं होगी, पर सपोज करते एक सिक्स सिग्मा इवेंट हो गया, एक ऐसा इवेंट जो किसी के भी हाथ में नहीं है और जिसकी वजह से ऑप्शन के प्रीमियम बहुत ड्रास्टिकली बढ़ गए, तो उस सिचुएशन में जब भी आपका कंबाइंड प्रीमियम जो आपने कलेक्ट करके इनफ्लो लिया है, अगर वो प्रीमियम 200% से ऊपर बढ़ जाता है, मतलब सपोज करते हैं आपने 80 रुपीस कलेक्ट करे हैं और वो प्रीमियम बढ़ते बढ़ते 240 रुपीस तक पहुंच जाता है, आपको एग्जिट करना पड़ेगा, आपको स्टॉप लॉस मानना पड़ेगा। ऐसे इवेंट के आपको एवरी वीक या एवरी सेकेंड वीक मिलने वाले हैं, नहीं मिलेंगे। हो सकता है आपको साल में एक बार ऐसा मौका लगे जहां पे आपको स्टॉप लॉस लेना पड़े, या फिर हो सकता है आपको पांच साल में दो तीन बार मैक्सिमम ऐसे मौके आए। बाकी सारी सिचुएशन में आपको कोई भी स्टॉप लॉस नहीं लगाना है, कोई भी टारगेट फॉलो नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ अपने टाइम होराइजन पे फोकस करना है कि ट्यूसडे की क्लोजिंग में आपको ये ट्रेड को खड़ा करना है और वेडनेसडे की क्लोजिंग में इस ट्रेड को क्लोज करना है। क्या आते हैं रिजल्ट, चलिए टेस्ट करते हैं। पर उससे पहले अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपन लिंक्स मिल जाएंगे। और ये तो सिर्फ एक strategy है, अगर आप मेरी सेवन स्पेशल स्ट्रैटेजीज का कोर्स लेना चाहते हैं तो mobile app को डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी। सबसे पहले टेक्निकली समझ लेते हैं एक बार शॉर्ट स्ट्रैंगल होता क्या है, ताकि अगर आपके दिमाग में strategy के रिलेटेड कोई भी डाउट है तो वो भी क्लियर हो जाएंगे। शॉर्ट स्ट्रैंगल में आपको सबसे पहले एक कॉल को शॉर्ट करना होता है जो एक हायर स्ट्राइक प्राइस का होता है, एक पुट को शॉर्ट करना पड़ता है जो एक लोअर स्ट्राइक प्राइस का होता है।
बीच में होता है एक अंडरलाइंग स्टॉक या फिर अंडरलाइंग इंडेक्स, हमारे केस में होगा निफ्टी, सेम एक्सपायरी का होगा। हम यूज करने वाले हैं वीकली एक्सपायरी को हमारे केस में, और डिफरेंट स्ट्राइक प्राइस है क्योंकि ऑब्वियसली एक ऊपर का है और एक नीचे का है। ये हो गया है टेक्निकल टर्म में क्या होता है शॉर्ट स्ट्रैंगल। अब चलते हैं back testing करते हैं। सबसे पहले एक साल से back testing करने का शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। ये एक नॉन डायरेक्शनल STRATEGY है, शॉर्ट strangle strategy का नाम है। निफ्टी में हम यूज करने वाले हैं और एक साल के लिए हम बैक टेस्ट कर लेंगे। ट्रेड हमें कब लेनी है? एक्सपायरी के दो दिन पहले, यानी कि ट्यूसडे क्लोजिंग को हमें लेनी है ट्रेड और वेनेसडे क्लोजिंग को हमें करनी है ट्रेड क्लोज, मतलब एक्सपायरी के ठीक एक दिन पहले हमें ट्रेड को बंद करना है। स्टॉप लॉस और टारगेट फॉर द टाइमिंग मैं कुछ भी नहीं लगा रहा हूं। मैं चाहता तो यहां पे लगा सकता था, बट अपने आप मैनुअली अप्लाई करना पड़ेगा आपको स्टॉप लॉस। और एक साल में और तीन साल में तो आपको कोई भी स्टॉप लॉस अप्लाई नहीं हुआ होगा, जो हमारा 200% का रूल है उसके अकॉर्डिंग। इसलिए अभी फॉर द टाइमिंग सिंप्लिसिटी के लिए मैंने 0% और 0% लगा दिया। आईपीवी मैं कंफ्यूजन में नहीं पड़ता हूं, कोई मुझे मूविंग एवरेज का फिल्टर नहीं चाहिए। अर्निंग्स मैं नॉर्मली मान लूंगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे कौन सी स्ट्राइक प्राइस का कॉल और पुट को सेल करना है, यहां पे मैंने डेल्टा को चूज किया है 40। 40 का मतलब ये होता है, देखिए एक बार ध्यान से समझिएगा, अगर डेल्टा होता है मेरा 50 तो एट द मनी का काम होता है, 40 हो गया तो हल्का सा आउट ऑफ द मनी, मतलब आप बोल सकते हो रफली 50 point out of the money में आपका काम हो जाएगा। और अगर आप जितना कम करते जाओगे डेल्टा उतना आउट ऑफ द मनी होता जाएगा, जितना ज्यादा करते जाओगे आप डेल्टा उतना इन द मनी होते जाएगा। ये छोटा सा कंसेप्ट है, मैंने जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी ताकि आपको पता रहे कि जो मैंने बात करी है कि 50 point out of the money put और 50 point out of the money call, रफली इसमें हम काम करने वाले हैं। इस चीज को फॉलो करने के लिए मैंने यहाँ पे डेल्टा रख लिया है 40 का, और आपका ये रूल अपने आप से एप्लीकेबल हो जाएगा। आप जो भी रिजल्ट आता है उसमें जाके चेकआउट कर सकते हो। मैंने अपनी कंप्लीट STRATEGY को एक साल में बैक टेस्ट किया, इसके रिजल्ट मेरे सामने है। 71% टाइम मुझे प्रॉफिट हुआ है। टोटल मेरा कैपिटल एम्प्लॉयड हुआ है रफली 2,17,000 रुपए के आसपास का, और टोटल मेरा प्रॉफिट हुआ है 34,000 का। 16% के returns मुझे मिले हैं। रफली आप देख सकते हो कि टोटल गेन मुझे 68,000 का हुआ है, टोटल लॉस 34,000 का हुआ है, नेट प्रॉफिट मुझे 34,000 का हो चुका है। आपको ये लग सकता है कि आनंद 16% का प्रॉफिट तो हमारे लिए बहुत कम है, पर आप ये भी देखिए कि आपने पूरे साल में सिर्फ 52 ट्रेड्स ली है, सिर्फ 52 डेज में आपका कैपिटल यहां पे ब्लॉक्ड है और उसके बाद आपको ये returns मिले हैं। अगर आप इस रिटर्न को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे तो एक बार देखिएगा 16% के returns आए हैं, मल्टीप्लाई आपको 365 होता है, हम 360 कर देते हैं राउंड फिगर में, और डिवाइड करना पड़ेगा आपको 52 से, मतलब आपके एनुअलाइज returns 110% के आते हैं।
आप कभी भी returns ये नहीं देखोगे कि मुझे टोटल returns क्या मिला है। टोटल returns के साथ आपको यह भी देखना पड़ेगा कि कितने दिन आपकी कैपिटल एम्प्लॉय हुई है। सिर्फ 52 डेज आपकी कैपिटल एम्प्लॉय हुई है और आपको मिले हैं ये returns जो आपके सामने है। एनुअलाइज returns आपके लिए क्लियरली सामने आ चुके हैं जो रफली 100% के आसपास के पहुंच जाते हैं। अगर मैं इसमें से चार्जेस, ब्रोकरेज, हर कुछ चीज हटा दूं, उसके बाद भी 70-75% के एनुअलाइज returns आपको मिल चुके हैं पिछले एक साल back testing में। अब सेम strategy को टेस्ट करते हैं कि अगर मैंने सेम strategy को बैक टेस्ट किया होता दो सालों के लिए तो दो सालों में मेरे क्या returns आते। देखिए, किसी भी strategy के लिए इंपॉर्टेंट होता है कि वो लॉन्ग टर्म में एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल में कैसा परफॉर्म कर रही है आपको पता लग सके। क्या इसके बाद ही गारंटी होती है कि आने वाले सारे सालों में और सारी ट्रेड में आपको प्रॉफिट होगा? गारंटी नहीं होती। Stock market is game of probability और आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है कि आपको सक्सेस मिलेगी ऐसी strategy से जो पिछले एक साल, तीन साल, पांच साल में अच्छा परफॉर्म कर रही है। ये इंपॉर्टेंट होता है। अभी हम इस सेम strategy को दो साल में टेस्ट करने वाले हैं और देखते हैं रिजल्ट। ये आ गया हमारे सामने रिजल्ट। दो साल में वापस से आपका सक्सेस का रेशियो रहा है 71% का। 71% ऑफ द टोटल ट्रेड जो आपने ली है वो प्रॉफिट में जा चुकी है। टोटल प्रॉफिट आपको 1,33,000 का हुआ है, टोटल लॉस 50,559 रुपीस का हुआ है एंड फाइनल नेट प्रॉफिट आपको रफली 83,000 रुपीस का हो चुका है। टोटल returns आपके 37% के हैं। सिर्फ और सिर्फ 103 ट्रेड्स आपने ली है। ये रही नीचे आपके लिए ट्रेड्स, सारी की सारी ट्रेड लॉग आपके लिए आ चुकी है नीचे की साइड, जो आप एक एक जल करके आराम से चेक कर सकते हैं। मैं सबसे पहले आपको सबसे वर्स्ट ट्रेड दिखा देता हूं कि सबसे वर्स्ट ट्रेड में आपको 162% का लॉस हुआ है, 100% का लॉस हुआ है, 79% का लॉस हुआ है। अगर ये 200% का लॉस हो रहा होता तब तो मुझे मैनुअली एग्जिट करना ही पड़ेगा। अगर मैं नया ट्रेडर हूं तो मैं 100% के रूल को भी फॉलो कर सकता हूं, पर मैं क्योंकि रेगुलरली ये काम कर रहा हूं इसलिए मैं पर्सनली फॉलो करता हूं 200% का रूल। और अगर सबसे अच्छी ट्रेड्स की बात करें जो आपको सबसे ज्यादा returns दे रही है वो ये रही, ये रही आपकी सारी की सारी अच्छी ट्रेड्स जहां पे आपको प्रॉफिट हो रहा है। यहां पे आपका सक्सेस का रेशियो है 71% का, जिसकी वजह से आप मेजर प्रॉफिट कमा पा रहे हो। आप सेम strategy को टेस्ट करते हैं तीन साल में, क्या तीन साल में भी सेम रिजल्ट्स आ रहे हैं या रिजल्ट्स में थोड़ी कमी आ रही है? चलिए चेकआउट करते हैं। इंपॉर्टेंट डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, चेकआउट करना मत भूलिएगा। जब तक आपकी इस कंप्लीट strategy को तीन साल में हम बैक टेस्ट करके बता देते हैं। अगर आप इस सेम strategy के रिजल्ट को तीन साल में टेस्ट करते हैं तो 71% की वापस से आपको सक्सेस का रेशियो। मैंने ओपनिंग में आपको क्या कहा था, एक साल, दो साल, तीन साल, हर जगह आपको 70% से ऊपर का सक्सेस रेशियो मिल जाएगा। ओवरऑल प्रॉफिट आपका 1,35,000 के ऊपर का है। 59% के returns आ गए सिर्फ 154 दिन ट्रेड करके और सिर्फ 154 ट्रेड्स लेके आपके सामने है। यह है इसका टोटल प्रॉफिट, ये है total loss, net profit net loss आपके सामने है और इस strategy का सक्सेस रेशियो भी आपके सामने है जिसको आप टेस्ट कर सकते हो। ये रही सारी की सारी ट्रेड्स और सारी की सारी बुरी ट्रेड्स जिसको आप टेस्ट कर सकते हो और आपके सामने सारा डेटा क्लियरली प्रेजेंट हो चुका है विद कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी और आप देख सकते हो कि strategy किस तरीके से काम कर रही है।
अब फाइनली हम टेस्ट कर लेते हैं कि ये सेम strategy पांच साल में कैसे काम करती है, करती भी है या नहीं, चलिए पता तो करें। ये रहा आपकी strategy का पांच साल का रिजल्ट्स, 93% के returns. बाय the वे 93% के returns को अगर मैं एनालाइज करूं तो एक बार ध्यान से समझेगा, 360 दिन आप मानते हो एक साल में, तो पांच साल में आपके दिन हो गए टोटल 1800 दिन, याद रखिएगा। 93% आपको returns आ रहा है, टोटल आपके 1800 दिन होते हैं और आपने इसमें से सिर्फ और सिर्फ यूज किया है 218 दिन, यानी कि आपका पैसा रफली 717% यानी कि 7 गुना हो गया है। अगर मैं CAGR returns compounded annually क्या returns आ रहे हैं उसको निकाल पा लूं तो रफली आपका हर साल पैसा डबल हो रहा है इस strategy में, अगर आप एनालाइज कर पाते हो इस strategy को या एनालाइज returns को कैलकुलेट करते हो तो। ये रही आपकी ट्रेड्स, और इस strategy में आपको ज्यादा कुछ ट्रेड लेने की जरूरत भी नहीं है। अगर आप सिर्फ 218 दिन काम करके अपने कैपिटल को ऑलमोस्ट डबल कर सकते हो तो क्या आपको बहुत ज्यादा एक्सेस ट्रेड करने की जरूरत होती है? आप खुद बताइए। आपने कैपिटल एम्प्लॉय किया था 2,24,000 का और आपका एंड रिजल्ट आया है 2,09,000, आपका प्रॉफिट, आपका कैपिटल ऑलमोस्ट डबल। ये रही आपकी सारी की सारी ट्रेड्स। जो सबसे लॉस वाली ट्रेड्स है वो मैंने सबसे पहले आपके सामने पंच आउट कर दी है कि कौन-कौन से दिन पे सबसे ज्यादा लॉस हुआ है। अब सबसे ज्यादा प्रॉफिट की बात करें तो सबसे ज्यादा प्रॉफिट वाली ट्रेड्स भी आपके सामने आ चुकी है। 40-50% के returns तो आपको back to back normally regularly होते जा रहे हैं। और अगर मैं एक बार नॉर्मली डेट वाइज चेकआउट करने की कोशिश करूं तो आप चेकआउट करिए, 10 में से एक या दो ट्रेड आपकी लॉस हो रही है, बाकी सभी ट्रेड में आपको प्रॉफिट होता जा रहा है। डिटेल्स आपके लिए यहाँ पे कंप्लीटली मेंशन है जिसको आप चेकआउट कर सकते हो। कैसी लगी ये strategy मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे और वीडियो बनाऊं तो इस वीडियो में मुझे इमीडिएटली चाहिए 15,000 मिनिमम लाइक। मुझे पता है थोड़ा सा डिफिकल्ट है, पर strategy भी तो इतनी प्यारी दी है। काफी लोग तो ऐसी strategy के बहुत पैसे ले लेते हैं, उसके अगेंस्ट में आपको यहां पे मिली है ये strategy फ्री ऑफ कॉस्ट, और रिजल्ट्स आप यहां पे चेकआउट कर सकते हैं। सारी की सारी ट्रेड लॉग किस तरीके से आपकी ट्रेड होती है सारी की सारी यहां पे आपके लिए चलती जा रही है। आप देख सकते हो कितनी प्यारी strategy है। लाइक करना मत भूलिएगा। Happy learning and I will see you very soon.